योगी, आप जिसको योगी मानते हो, मैं उसको भोगी कहता हूँ। ये भोगी आदित्यनाथ है। नफरत की विचारधारा से पैदा हुआ व्यक्ति कभी योगी नहीं हो सकता। कह रहे हैं सरकार के अंदर अगर औकात है, हैसियत है, तो उस पत्थर पत्थर फेंकने वाले को चिन्हित करे। जुर्म करने वाले का कोई धर्म ईमान नहीं होता है। जुर्म करने वाले के माथे पे नहीं लिखा होता है कि वो जुर्म करेगा। आप बताइए ना, जुर्म करने वाले तो संसद में बैठे हैं। आज 40 प्रतिशत से ज़्यादा अपराधी प्रधानमंत्री के साथ बैठे हुए हैं और फायर ब्रांड नेता कहाँ पैदा होते हैं? ये भाजपा और आरएसएस में ही पैदा होते हैं, क्योंकि इन फायर ब्रांड नेताओं का काम ही है फायर लगाना। ये जहाँ जाएँगे फायर लगाएँगे। इस देश को मजहब के नाम पर बांट करके राम राज्य है, ये राम राज्य नहीं है, ये रावण राज्य है। कि आज एक ऐसा शहंशाह है जो कहता है, लगा के आग पूरी शहर में, शहंशाह ने कहा उठा है आज तमाशे का शौक बहुत। सभी शाह परस्त सर झुकाकर बोले, हुजूर का शौक सलामत रहे, शहर और भी हैं, शहर और भी हैं।
देखिए, भारत एक लोकतांत्रिक देश है, चुनावों का अधिकार सबको, मैं सकता हूँ मतदान सबको, हर कोई वोट का अधिकार है, तो ठीक है, अगर जनता किसी को बुलाना चाह रही है तो आगामी चुनाव परिणाम 2024 के बताएँगे कि कौन सत्ता में रहेगा और कौन सत्ता से बाहर।
झूठ की विचारधारा को, नफरत की विचारधारा को, फूट डालो राज करो की विचारधारा को 2024 में जनता एक करारा तमाचा मारने का काम करेगी। भाजपा और आरएसएस मॉडर्न गुलामी इस देश में लाना चाहते हैं।
नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी। देश में आने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सरगर्मी बनी हुई है। विपक्ष और सत्ता पक्ष सभी एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाना शुरू कर चुके हैं, एक दूसरे की कमियाँ उजागर करना शुरू कर चुके हैं। लेकिन जनता में एक सवाल है, सबके मन में है कि 2024 में कौन आएगा। आपको क्या लगता है 2024 में कौन आ रहा है?
2024 में INDIA जीतेगा और पूरा देश आज जो है बदलाव की तरफ अग्रसर है। और आप देखेंगे कि इस झूठ की विचारधारा को, नफरत की विचारधारा को, फूट डालो राज करो की विचारधारा को 2024 में जनता एक करारा तमाचा मारने का काम करेगी। और इस देश की जो विचारधारा है, जो भाईचारा की विचारधारा है, जो मोहब्बत की दुकान की विचारधारा है, जो भाई को भाई से जोड़ने की विचारधारा है, वो जीतेगी और वो सरकार बनाएगी।
देश को परिवारवाद ने जकड़ लिया है। नरेंद्र MODI लगातार इससे मुक्ति दिलाने के लिए अग्रसर हैं।
महंत अवैद्यनाथ के भतीजे अजय सिंह बिष्ट क्या परिवारवाद नहीं है? क्या जो है ज्योतिरादित्य सिंधिया परिवारवाद नहीं है? क्या आप बताइए आरपीएन सिंह परिवारवाद नहीं है?
बताइए, भाजपा का परिवारवाद आपको नहीं दिखता है, आपको और लोगों का और परिवारवाद कहाँ रह गया? राजनीति में तो परिवारवाद होता ही नहीं है, ये तो संकीर्ण मानसिकता दिखा रही है। आप बताइए ना, अगर कोई भी व्यक्ति चुनाव लड़ता है, चुनाव लड़ के जीतता है, जनता वोटिंग करती है, उसको चुनती है, चार कैंडिडेट खड़े होते हैं और लोकतांत्रिक ढंग से वो चुन कर आता है, तो इसमें परिवारवाद कहाँ है? परिवारवाद की तो मानसिकता इसलिए फैलाई जा रही है कि उस पर जो है राजनीति की जा सके, उस पर देश को गुमराह किया जा सके। ये शर्म की बात है। और आज तो भाई राजा बाबू का संदेश आपने सुना ही होगा। आज चंद्रयान की सफलता के लिए इस देश का वैज्ञानिक जो है जिम्मेदार नहीं है, इस देश का साइंटिस्ट जिम्मेदार नहीं है। जिम्मेदार कौन है भाई? नरेंद्र मोदी जी। आज अभी सभा कर रहे होंगे जब हम ये बात कर रहे हैं। तो जब भी धर्म के अंदर राजनीति आप ले आओगे, आप जो है विका किसी भी, मैं समझता हूँ कि विकास कार्यों में राजनीति ले आओगे, तो वो राजनीति उस पूरे जो संरचना है उसके विरुद्ध खड़ी होगी, और यही हो रहा है।
देश में राम राज्य है, योगी मोदी की सरकार है, राम राज्य स्थापित हो रहा है, दिक्कत क्या है आपको?
नहीं, देश में कैसा राम राज्य है ये? आज इस देश में मणिपुर जल रहा है, क्या राम जी ने ये सोचा था क्या कि मणिपुर जलेगा और आ, उनका ऐसा राज्य होगा? क्या राम जी ने ये सोचा था कि नूह में भाई से भाई को जलाया जो है लड़ाया जाएगा और घरों को जलाया जाएगा? ये राम राज्य है। इस देश को मजहब के नाम पर बांट करके राम राज्य है। ये राम राज्य नहीं है, ये रावण राज्य है। और आप समझिए, हम तो कह रहे हैं कि आज एक ऐसा शहंशाह है जो कहता है, लगा के आग पूरी शहर में, शहंशाह ने कहा उठा है आज तमाशे का शौक बहुत। सभी शाह परस्त सर झुकाकर बोले, हुजूर का शौक सलामत रहे, शहर और भी हैं, शहर और भी हैं। तो इनके लिए तो केरोसिन छिड़का जा चुका है, अब बस चिंगारी लगा रहे हैं। और नूह जैसी घटनाएं, मणिपुर जैसी घटनाएं, बंगाल जैसी घटनाएं हो रही हैं। और देश में अभी आपने देखा किस तरीके से एक स्कूल में तृप्ति त्यागी जैसे टीचर जो नफरत की उपज हैं, जब पे बोया पेड़ बबूल का तो कैसे हो फलाम। आपने जब बोया ही नफरत है तो आज देखिए किस तरीके से आप वीडियो वायरल हो रहा है, किस तरीके से बच्चों के अंदर जहर घोला जा रहा है। और वो टीचर नहीं, वो भक्षक है जो बच्चों को ये ज्ञान दे रही है कि हिंदू से मुसलमान अलग है और भाईचारे में व्यवधान पैदा कर रही है। क्या ऐसे टीचर जो है इस देश को चलाएंगे?
अभी उससे पहले की घटना देखी किस तरीके से जो है ट्रेन में योगी और MODI का नाम लेकर के मुसलमानों को जो है मार दिया गया। हम इस देश में क्या पैदा कर रहे हैं? हम इस देश में नफरत पैदा कर रहे हैं, मानव बम पैदा कर रहे हैं, आत्मघाती पैदा कर रहे हैं।
राष्ट्रभक्ति राष्ट्रभक्ति थी वो।
इस देश के भविष्य के लिए ये बेहद खतरनाक है और हम ज्वालामुखी पर बैठे हुए हैं। ये नफरत वो ज्वालामुखी है कि जिस दिन फटेगा उस दिन पूरे देश को ये लील लेगा, लील लेगा। जी।
आप क्या कहेंगे सर, राम राज्य है कि नहीं है?
देखिए, राम राज्य तो ये कोई नई बात नहीं है। राम का राज अगर होता तो आदर्श एक समाज होता, मगर मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम का समाज होता तो यहाँ लूट, भ्रष्टाचार, अपराधीकरण जो चीज़ें हो रही हैं ये नहीं होती। और सिर्फ अपनी सस्ती लोकप्रियता, अपनी आप अपने व्यक्तित्व को चमकाने के लिए ये लोग इस कदर गिर जाएंगे कि दो व्यक्तियों, दो धर्मों, दो जातियों जो यहाँ व्यवस्था बनी हुई है इसमें आपसी फूट डालेंगे और राज करने की व्यवस्था इनकी है। तो मैं इसकी कड़ी शब्दों में खंडन भी करता हूँ और साथ साथ यह भी कहता हूँ कि ऐसा राम राज्य हमें नहीं चाहिए जिसमें लूट हो, लड़ाई हो, भ्रष्टाचार हो। इससे हम दूर रहना चाह रहे हैं। जी।
बिहार जैसे राज्य में मांग हो रही है कि योगी MODI जैसा शासन चाहिए।
देखिए, भारत एक लोकतांत्रिक देश है और अगर देश की जनता किसी को मांग कर रही है, आप उसको प्रोजेक्ट कर रहे हो और चुनावों का अधिकार सबको, मैं सबता हूँ, मतदान सबको, हर कोई वोट का अधिकार है, तो ठीक है, अगर जनता किसी को बुलाना चाह रही है तो आगामी चुनाव परिणाम 2024 के बताएंगे कि कौन सत्ता में रहेगा और कौन सत्ता से बाहर। बाकी भारतीय जनता पार्टी के लिए इस बार कठिन होगा। हम्म।
क्या कठिन होगा राहुल?
नहीं, देखिए, राहुल गांधी और INDIA और वो जो कॉन्सेप्ट लेकर आ रहे हैं वो नहीं है। जनता को जो तकलीफें हुई हैं, जो प्रमुख मुद्दे हैं जिसपे जो इनके वादे थे आज लोगों तक नहीं पहुंच पाए हैं, जनता इससे आहत हुई है और इसका परिणाम इनको मिलेगा। मैं स्पष्ट कहूं, इसका परिणाम भारतीय जनता पार्टी को देखने को मिलेगा। और अगर अभी से वो तैयारी न करे और अपनी केंद्रीय मुद्दों को अगर राज्य स्तर तक न पहुंचाएं तो इसका परिणाम उनको देखना मिलेगा।
लेकिन जनता अभी भी MODI को ही पसंद करती है, वो चाह रही है कि MODI ही आए।
नहीं नहीं, आप कह रही हैं ना कि जनता कह रही है राज्यों में कि हमें योगी मॉडल चाहिए। आज आप बताइए ना, जिनके घर, जिन मजलूमों के, गरीबों के घर ढा दिए जा रहे हैं, आप ये बताइए, सदियों लगते हैं एक आशियां बनाने में, तुम्हें शर्म नहीं आती बस्तियां जलाने में? आप बताइए, घरों को आप बुलडोज कर दोगे? इस देश की न्याय व्यवस्था के सीने पर चढ़कर न्याय व्यवस्था की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। आज किनके घर गिराए जा रहे हैं? क्या किसी नेता मंत्री का घर गिराया गया? किसी भी नेता या मंत्री का घर आज तक गिराया गया?
न्याय व्यवस्था स्थापित की जा रही है ना।
उन्हीं उन्हीं ये न्याय व्यवस्था नहीं है, ये न्याय की धज्जियां उड़ाने वाली व्यवस्था है। और किसी कानून में, किसी संविधान में नहीं लिखा है कि आप किसी का घर जाके ढा दोगे, किसी का, अरे अपराधी को आप जो है गुनाह, गुनाहगार को जो है जेल में डालो, उसके परिवार का क्या दोष, उसके छोटे छोटे बच्चों का क्या दोष, जिसके घर से आप जो है घर छीन लोगे? ये किस संविधान में? इसका मतलब है कि आप पूरे देश में जो है सबका घर बुलडोज कर दो। आप बताइए, लॉ की एक कहावत है कि eye for an eye will make the whole world blind. अगर एक आंख के बदले एक आंख आप लेना शुरू कर दोगे तो साहब पूरी दुनिया जो है अंधी हो जाएगी। और किसको आप क्या कह रही हैं? योगी, आप जिसको योगी मानते हो मैं उसको भोगी कहता हूं। ये भोगी आदित्यनाथ है। क्यों? आज करोड़ों की जेड प्लस सिक्योरिटी लेने वाला आदमी योगी है? आलीशान सरकारी बंगलों पर रहने वाला आदमी योगी है? बड़े बड़े लग्जरी गाड़ियों में घूमने वाला आदमी योगी योगी है?
तो पद की पद पद की गरिमा है ना?
योगी नहीं, योगी नहीं, भोगी है। और हमारे यहाँ कहावत है कि जुग जोगी जुगत न जाने, कपड़े रंगाए तो क्या। आज आप बताइए ना, नफरत की विचारधारा से पैदा हुआ व्यक्ति कभी योगी नहीं हो सकता। और ये तो इस देश की योगी साधु और ऋषि मुनियों की जो है मजम्मत और मजाक है उसको योगी कहना। हम बार बार कह रहे हैं, क्या अजय सिंह बिष्ट के अंदर हिम्मत है कि तृप्ति त्यागी जैसे नफरती लोगों का घर बुलडोजर से बुलडोज करेंगे? नहीं बुलडोज करेंगे, क्योंकि ये उन्हीं की पैदाइश है। आज लोग कह रहे हैं कि ये जो मुजफ्फरनगर की घटना है, उस टीचर को जो है गिरफ्तार किया जाए। अरे किससे गिरफ्तारी की मांग कर रहे हो, जो स्वयं उसके टीचर हैं? आप बताइए, जिन लोगों ने स्वयं ऐसी विचारधारा को पोषित करके और पाला है, उनसे आप ये जो है उम्मीद कर रहे हैं कि वो जो है वो तृप्ति त्यागी को जो है वो जेल में डालेंगे? नहीं साहब, वो तो उसको पोस्टर बॉय बनाएंगे, उसको चुनाव लड़ाएंगे। और मुझे कोई आश्चर्य नहीं है, नहीं नहीं नहीं, मुझे कोई आश्चर्य नहीं है मेरी बहन,
नहीं हो सकता है न्याय मिलेगा जैसे सुनिए अनअकैडमी के शिक्षक जैसे करण सांगवान को निकाल दिया गया तुरंत एक्शन से हो सकता है इनको भी सस्पेंड किया जाए।
नहीं, मुझे कोई आश्चर्य नहीं होगा कि कल को जा करके तथाकथित हिंदू संगठन उसी तृप्ति त्यागी को जो है फायर ब्रांड नेता बना दे। और फायर ब्रांड नेता कहाँ पैदा होते हैं? ये भाजपा और आरएसएस में ही पैदा होते हैं। फायर ब्रांड नेता आपने कहीं सुना है किसी पार्टी में फायर ब्रांड नेता? आपने सिर्फ भाजपा और आरएसएस में सुना है, क्योंकि इन फायर ब्रांड नेताओं का काम ही है फायर लगाना। ये जहां जाएंगे फायर लगाएंगे। आज बताइए मोनू मानेसर गिरफ्तार हुआ? आप बताइए क्या कपिल मिश्रा जैसे लोग जिन्होंने दिल्ली में दंगे भड़काए वो गिरफ्तार हुए? क्या साध्वी प्राची जो अपने आप को साध्वी कहती हैं और कहती हैं कि अपनी चाकू की धार तैयार करो और आने वाले समय में काटना पड़ेगा किसी समुदाय को, अरे ये कहाँ ले जा रहे हो इस देश को? किस जहन्नुम में ले जा रहे हो इस देश को? मेरी बहन, अगर ये नफरत की विचारधारा, ये भाजपा और दंगा जनता पार्टी की विचारधारा पोषित और फलित हुई तो आप देखेंगी कि इस देश के हर गली, चौक, चौराहे, मोहल्लों में हिंदू मुस्लिम जो है दंगे होंगे, राइट्स होंगे। और कौन मरेगा दंगों में? मैं तो ये मानता हूँ मेरी बहन कि दंगों में ना हिंदू मरता है ना मुसलमान मरता है, दंगों में मरती है तो इंसानियत मरती है। और एक बात जान लीजिए, कुछ भी मर जाए ठीक है, लेकिन अगर एक बार इंसानियत मर गई तो सभ्यता खत्म हो जाती है, नष्ट हो जाती है, क्षीण हो जाती है। जी।
ऐसा प्रधानमंत्री आपको कहाँ मिलेगा जो सफाई कर्मचारियों का पैर धोए,
और उन्हीं सफाई कर्मियों का जो है घर को बुलडोजर से बुलडोज करवा दे। आज तो यहाँ नहीं नहीं, आज तो सुनिए, आज तो कौन है पत्थरबाज?
वो पत्थरबाजों के घर के घर को गिराया जा रहा है।
हम तो कह रहे हैं सरकार के अंदर अगर औकात है, हैसियत है, तो उस पत्थर पत्थर फेंकने वाले को चिन्हित करे, उसको सजा दे। हमारी हमारी लड़ाई जो पत्थर फेंक रहा है उसको आप सजा दो, उसको आप जो चाहे वो करो, लेकिन जो उसका परिवार जो जीने संघर्ष कर रहा है, जो उसके बच्चे हैं, जो उसका बूढ़े माँ बाप हैं, उनकी क्या गलती है भाई? उनको उनको सजा क्यों दे रहे हो? उनके घर को क्या जो पत्थरबाज है उसने घर बनाया है, पत्थरबाज ने ज़मीन ली है, ये तो उसके पुरखों की कमाई है। और बुलडोजर की विचारधारा कहाँ, आप कहाँ इसको जो है, क्यों इस देश में न्याय की व्यवस्था
सरकार सुनिए, सरकार जो है खौफ पैदा करना चाहती है ताकि ऐसा जुर्म फिर दोबारा कोई करने से डर जाए।
कहाँ डर रहा है? आप बताइए ना। हर हर रोज बल्कि उससे बड़ी घटना हो रही है। आपको जुर्म के तह में जाना पड़ेगा, जड़ में जाना पड़ेगा। जुर्म करने वाले का कोई धर्म ईमान नहीं होता है। जुर्म करने वाले के माथे पे नहीं लिखा होता है कि वो जुर्म करेगा। आप बताइए ना, जुर्म करने वाले तो संसद में बैठे हैं। आज 40 प्रतिशत से ज्यादा अपराधी प्रधानमंत्री के साथ बैठे हुए हैं। मुझे कोई गुरेज नहीं है ये बात कहने। वही बृजभूषण जो टाडा जैसे मामलों में जो जो है दंगे भड़काने और महिलाओं के यौन शोषण के मामले में आरोपी है, जिसके ऊपर दिल्ली पुलिस ने चार्जशीट कर दिया, स्मृति ईरानी को राहुल गांधी का फ्लाइंग किस दिख जाता है, लेकिन पंक्ति में पीछे बैठा हुआ महिलाओं के सेक्सुअल उत्पीड़न करने वाला बृजभूषण नहीं दिखता है। ये कितने शर्म की बात है। ये दोहरा चरित्र इस सरकार का क्या इस देश की जनता नहीं देख रही है? लेकिन साहब, अब इस देश की जनता के हाथ में कुछ नहीं रह गया है। अब इस देश की जनता के हाथ में न तो न्याय करना रह गया है, न तो अपना प्रतिनिधि चुनना रह गया है।
और ना ही फैसले लेना रह गया है। और जब जब ये हाल हुआ है जनता का, तब तब जनता जो है उत्पीड़ित हुई है और जनता गुलामी के शिकंजों में कसी जा रही है। और अगर मैं ये कहूँ कि भाजपा और आरएसएस मॉडर्न गुलामी इस देश में लाना चाहते हैं, और अगर इस देश को बचाना है इस गुलामी से तो क्रांति लाना है। अब वोट से काम नहीं चलेगा, अब चुनावों से काम नहीं चलेगा, अब इस देश की जनता को, इस देश के गरीब को, मजदूर को, किसान को सड़कों पर आकर लड़ना होगा और इस नफरत की विचारधारा को उखाड़ कर फेंकना होगा, तभी ये देश बचेगा, नहीं तो अब ये देश बचने वाला नहीं है मेरी बहन, बचने वाला नहीं है। जी।
एक आखिरी सवाल, स्मृति ईरानी ने राहुल गांधी के लिए कहा है कि अमेठी की जो जनता है उन्हें स्वीकार नहीं करेगी, अमेठी की जनता आत्मसम्मान का आ, वो देखते हुए, सेल्फ रिस्पेक्ट देखते हुए उन्हें स्वीकार नहीं करेगी, क्योंकि राहुल गांधी ने अमेठी की जनता के लिए भला बुरा कहा है।
तेरह रुपये का चीनी अमेठी की जनता को बेच रही थी स्मृति ईरानी जी। वहाँ तमाम ये बातें की गई कि पाँच साल में अमेठी को क्योटो बना देंगे, जैसे बनारस को बना रहे थे। तमाम जो है सड़कों के आज हालात आप जाकर अमेठी में देख लीजिए, सामुदायिक भवनों को आप देख लीजिए, और अमेठी की जनता तो है चिल्ला चिल्ला के कह रही है कि गुमशुदा की तलाश कर रही है, और स्मृति ईरानी जी का फोटो लेकर के उस देश की वहाँ की जो है कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोग खोज रहे हैं गुमशुदा की तलाश। ये शर्म आना चाहिए इनको।
दस साल कह रही है, दस साल हमने दिया है, दस साल गली गली जाकर जनता से हाल चाल लिया है।
सुनिए, शर्म आना चाहिए स्मृति ईरानी जी को कि आज इस देश की बेटियाँ रो रही हैं, कराह रही हैं, नंगा करके उनका परेड उतारा जा रहा है। अरे आपके अंदर जो है मानवता मर गई है, आप इतनी निर्दयी हो चुकी हैं कि आप इस देश की और झूठा आरोप लगा रही हैं। फ्लाइंग किस को आप बता रहे हैं कि आपके ऊपर जो है क्लेरियन कॉल है और आपको जो है, आपको बहुत बड़ी एक्ट्रेस हैं क्या, बहुत बड़ी हीरोइन बन गई है क्या इस देश की, जो आपको लोग ये संकीर्ण मानसिकता।
हीरोइन तो वो थी ही।
नहीं नहीं नहीं, आज वो राजनेता हैं और राजनेता का काम ही आप करिए। यही दुर्भाग्य की बात है कि किसी और प्रोफेशन से आज प्रोफेशनल्स को राजनीति करने का मौका नहीं मिल रहा है। आज गुंडे, अपराधी और किसी और प्रोफेशन के लोग राजनीति में आ रहे हैं, इसीलिए राजनीति का ये हाल है। हम बार-बार कह रहे हैं कि हमें संवैधानिक राष्ट्र चाहिए, हमें कोई हिंदू राष्ट्र नहीं चाहिए, हमें कोई खालिस्तान नहीं चाहिए, हमें कोई जो है उर्दू राष्ट्र नहीं चाहिए, हमें हिंदू राष्ट्र चाहिए, हिंदू राष्ट्र नहीं चाहिए, हमें संवैधानिक राष्ट्र चाहिए, बाबा साहेब के मूल्यों पर चलने वाला राष्ट्र चाहिए। और आज आप देखिए ना, इस देश में आज उन्हीं दलितों को पीटा जा रहा है, मारा जा रहा है, जो कह रहे थे कि MODI नहीं तो कौन? आज आप बताइए ना, दलितों में भी बहुत फाड़ है। आप देखिए बहुजन नेता जिस तरीके से आज एक नेता राजभर भी हैं, आप देखिए किस तरीके से पिछड़ों का नेता अपने आप को कहते हैं, और आज जब सत्ता की मलाई खाने का समय आया तो वो किस तरीके से पलट गए। इसलिए इस देश के मैं दलितों को भी कहना चाहूँगा कि आज आपको नेता बाबा साहब अंबेडकर जैसे नेताओं को चुनना होगा, फूले पेरियार जैसे लोगों को नेता चुनना होगा, जो सच में देश के दलितों का उत्थान करें, जो सत्ता के हाथ में बिके ना। और मैं तो पूछ रहा हूँ कि जिस दौर में बाबा साहेब की विचारधारा को कुचला जा रहा है, पैरों तले रौंदा जा रहा है, निगमीकरण क्या है? निगमीकरण का मतलब आरक्षण खत्म। और एक बार अगर इस देश से दलितों का, दबे कुचले वंचित शोषितों का अधिकार खत्म हो गया तो मेरी बहन गुलामी से उन्हें कोई फिर से बचा नहीं सकता है, बचा नहीं सकता है। जी।
तो आपने सुना राहुल वर्सेस MODI, INDIA बनाम एनडीए का सवाल है। 2024 में इलेक्शन है, निर्णायक जनता है। पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। कैमरामैन तोहिद के साथ ब्यूटी गिरी।